अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, this is Mohammad Shaheer Ahmed और आज की इस वीडियो में जिस टॉपिक को हम डिस्कस करने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है ThermalExpansion. अब ThermalExpansion क्या होता है, किस लिए होता है, कब होता है, वो इंशाअल्लाह हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। सबसे पहले हम ये समझते हैं एक्सपेंशन है क्या चीज़। एक्सपेंशन का वर्ड हमने गैशियस स्टेट में भी सुना होगा, हमने लिक्विड स्टेट में भी सुना होगा। ये जो हम पढ़ने जा रहे हैं ये सॉलिड स्टेट के दरमियान एक्सपेंशन है। अब देखिए, एक्सपेंशन का मतलब ये होता है किसी भी चीज़ के वॉल्यूम में, किसी भी चीज़ के लेंथ में या किसी भी चीज़ के साइज़ में इजाफा होना ड्यू टू हीट। क्योंकि हमने पढ़ना है थर्मल, थर्मल का मतलब क्या होता है? हीट। और एक्सपेंशन का मतलब क्या है कि किसी भी चीज़ के लेंथ या वॉल्यूम में इंक्रीज हो जाना। तो अगर हम ThermalExpansion को तोड़कर देखें तो थर्म या थर्म से निकला है, that means heat. और एक्सपेंड का मतलब क्या होता है? एक्सपेंशन का मतलब ये हो गया इंक्रीज इन लेंथ, ब्रीथ और हाइट, या तो ये हो जाए और वॉल्यूम, या तो वॉल्यूम में इंक्रीज जो आएगा इसे हम क्या कह रहे हैं? एक्सपेंशन। तो हीट की वजह से अगर इन तमाम तर चीज़ों में कोई चेंज आ रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं? ThermalExpansion कहते हैं। जैसे गैस को हीट करें तो गैस एक्सपेंड फैलती है, गैस का वॉल्यूम इंक्रीज होता है तो गैस में भी एक्सपेंशन है। लिक्विड को हीट करें तो लिक्विड मिसाल के तौर पर एक शहद हनी विस्कस होता है, जैसे हीट करेंगे वो क्या हो जाएगा? डाइल्यूट, बढ़ जाएगा, फैलना शुरू हो जाएगा, तो वो भी एक्सपेंशन है हीट की वजह से। बट यहाँ पे जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो हम पढ़ने जा रहे हैं ThermalExpansion इन सॉलिड्स। क्या सॉलिड्स के अंदर कोई एक्सपेंशन पाया जाता है हीट की वजह से? बिल्कुल पाया जाता है। सॉलिड के मॉलिक्यूल्स को भी अगर हम हीट करें तो सॉलिड के मॉलिक्यूल्स भी एक्सपेंड होना शुरू कर देंगे। अब ये तमाम तर चीज़ें आपने कभी देखा नहीं होगा क्योंकि बहुत माइनर सा चेंज आता है। आपने देखा होगा ना कि जो रेलवे ट्रैक्स होते हैं, उन रेलवे ट्रैक्स में जब दो ट्रैक्स को आपस में जोड़ा जाता है तो उनके दरमियान गैप रखा जाता है। वो गैप इसीलिए रखा जाता है कि क्योंकि जब रेल या कोई भी ट्रेन उसके ऊपर चल रही होगी तो उसके टायर और उस ट्रैक के दरमियान रगड़ की वजह से जो फ्रिक्शन होगा उस फ्रिक्शन की वजह से हीट कॉज होगी।
और अगर वो ट्रैक हीट अप होता रहे तो उसमें क्या होगा, एक्सपेंशन होगा। अगर वो गैप नहीं दिया जाए और उनके दरमियान एक्सपेंशन हो तो रेलवे ट्रैक ख़राब हो जाएंगे, जिससे एक्सीडेंट का ख़तरा होता है। इसी तरह जब आप फ्लाईओवर्स पर चलते हैं तो फ्लाईओवर्स में आपको नज़र आता है कि फ्लाईओवर्स कैसे बनाए जाते हैं, एक पार्ट को दूसरे पार्ट से कनेक्ट करके, और उन दोनों पार्ट के दरमियान एक मेटल की स्ट्रिप्स लगाई जाती हैं। वो भी इसीलिए लगाई जाती हैं ताकि उनके अंदर प्रॉपर thermal expansion हो सके। जिस तरह लिक्विड और सॉलिड में हीट करने से चीज़ें लिक्विड स्टेट एक्सपेंड होता है, इसी तरह से सॉलिड के अंदर भी हमारे पास अगर हम मॉलिक्यूल को हीट करें या उस सब्सटेंस को हीट करें तो वो चीज़ क्या करेगी, एक्सपेंड करेगी। अब ये एक्सपेंशन का क्या नतीजा अगर हम इसको समझते हैं, देखिए मिसाल के तौर पर अगर एक सॉलिड का मॉलिक्यूल है, सॉलिड का मॉलिक्यूल का मतलब ये हुआ कि हम ये कुछ मॉलिक्यूल्स बना लेते हैं, तो सॉलिड के मॉलिक्यूल्स तो टाइटली पैक्ड होते हैं। सॉलिड के मॉलिक्यूल्स के दरमियान क्या पाया जाता है, वाइब्रेशनल मोशन पाया जाता है, वाइब्रेशनल मोशन पाया जाता है। अब अगर हम इनको हीट करें तो हीट के नतीजे में इनका जो वाइब्रेशनल मोशन है, हीटिंग के नतीजे में इनका जो वाइब्रेशनल मोशन है वो क्या हो जाएगा आपके पास, वाइब्रेशनल मोशन इंक्रीज हो जाएगा। अब वाइब देखिए हमने कहा एक्सपेंशन बढ़ना, अब अगर ये वाला मॉलिक्यूल ले लें, ये वाले मॉलिक्यूल की बात करते हैं जो आउटर साइड पे, वाइब्रेशन मोशन इंक्रीज होने का मतलब वो इधर भी मूव कर रहा होगा और इधर भी मूव कर रहा होगा। हाँ, अगर इधर मूव कर रहा है तो समझिएगा हमें नजर आ रहा है कि हाँ इसकी साइज इंक्रीज हो गई, मॉलिक्यूल यहाँ के बजाय यहाँ आ गया, पहले तीन मॉलिक्यूल यहाँ पर थे, अब वो तीन मॉलिक्यूल यहाँ आ गए, ये समझ में आ रहा है एक्सपेंशन है। मगर अगर ये मॉलिक्यूल अंदर की तरफ जा रहा है, ये तो कंप्रेशन है। तो देखिए इसको हम इस तरह से समझते हैं कि हमारे पास एक ग्राफ है that is distance, इसे आप कह लीजिए ये हमारा क्या है, डिस्टेंस है, और ये हमारे पास एनर्जी है। ग्राफ कुछ ऐसा है। अभी इस पॉइंट पर मॉलिक्यूल का डिस्टेंस कितना है, ये वाला है, ये वाला डिस्टेंस, ये नेगेटिव एनर्जी माइनस मान लेते हैं, ये वाली जो एनर्जी है ये 50 जूल की एनर्जी है माइनस। अगर आप इसको हीट देंगे तो हीट देने से इसकी एनर्जी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। माइनस फिफ्टी से हम इंक्रीज करके मान लेते हैं हम minus twenty joule of energy पे पहुंच गया। अब इस ट्वेंटी जूल ऑफ एनर्जी पे मॉलिक्यूलर डिस्टेंस दो हैं, ये वाला एक मिनिमम डिस्टेंस है देखिए मिनिमम डिस्टेंस ये वाला मिलेगा दो मॉलिक्यूल्स के दरमियान, और एक ये वाला डिस्टेंस है जो मैक्सिमम डिस्टेंस है। तो बेसिकली अगर मैं इन दोनों का एवरेज लूँ ना, तो इन दोनों का एवरेज कहीं यहाँ लाई करेगा, एवरेज दोनों के दरमियान जो पहले वाले मॉलिक्यूलर डिस्टेंस से क्या है, ज़्यादा है। तो इसलिए कहते हैं कि जो इन, ये क्या हो रहा है, इधर भी जा रहा है और इधर भी जा रहा है। तो हम इन दोनों का अगर मैं एवरेज लूँ तो इस वाले डिस्टेंस से क्या होगा, मॉलिक्यूल हमें यहाँ पर मिलना शुरू हो जाएगा। तो हमने कहा मॉलिक्यूल क्या हो गया, एक्सपेंड हो गया। ये कहलाता है thermal expansion. मॉलिक्यूल के एवरेज इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस के दरमियान ज़्यादा इंक्रीज हो जाना। मॉलिक्यूल्स का जो एवरेज इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस है, मूविंग मूवमेंट से तो वो क्या कर रहा है, ये दो मॉलिक्यूल्स हैं, अगर वो करीब मूव करे तो इसका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या हो रहा है, सॉरी इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस क्या हो रहा है, कम हो रहा है। अगर ये दोनों दूर जा रहे हैं वाइब्रेशन मोशन में तो इनके दरमियान इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस क्या हो रहा है, बढ़ रहा, तो कम भी हो रहा है बढ़ भी रहा है वाइब्रेशनल मोशन के अंदर। तो क्या चीज़ है एक्सपेंशन? एक्सपेंशन ये है कि जब मैं इन दोनों का एवरेज लूंगा ना, इसका और इसका एवरेज लूंगा, तो जितने पहले थे उससे ज़्यादा दूर मुझे मॉलिक्यूल नज़र आएगा। तो उनका एवरेज जो होगा वो हमें देखने को मिलता है कि वो पहले वाले से थोड़ा सा क्या हो गया है, एक्सपेंड हो गया। That is called thermal expansion. अब जब हम सॉलिड के अंदर thermal expansion की बात करते हैं तो सॉलिड के अंदर thermal expansion दो तरह से हो सकते हैं। Thermal expansion सॉलिड के अंदर thermal expansion दो तरह से हो सकते हैं। क्या हो सकता है भाई? एक हमारे पास हो सकता है वन डायमेंशन एक्सपेंशन और एक हो सकता है हमारे पास थ्री डायमेंशनल एक्सपेंशन। तो दो तरह के एक्सपेंशन है, एक क्या है हमारे पास वन डायमेंशनल एक्सपेंशन और दूसरा क्या है हमारे पास three dimensional expansion. One dimensional expansion क्या होगा कि इंक्रीज इन लेंथ, या तो लेंथ बढ़ जाए सिर्फ और सिर्फ, यानी एक रॉड है उस रॉड की हीटिंग की वजह से क्या इंक्रीज हो गई, लेंथ इंक्रीज हो गई। या तो आप ये कह सकते हैं इंक्रीज इन ब्रेथ, या तो सिर्फ उसकी ब्रेथ बढ़ जाए, चौड़ाई बढ़ जाए, या तो आप कह सकते हैं इंक्रीज इन हाइट, या तो उसकी हाइट बढ़ जाए। इन तीनों में से कोई एक काम भी हो रहा है, that is one dimensional action. या तो सिर्फ उसकी लेंथ में इजाफा होगा, या तो सिर्फ उसके ब्रेथ में इजाफा होगा, या तो सिर्फ उसके हाइट में इजाफा होगा। और अगर ये तीनों एक ही साथ हो रहे हैं, यानी लेंथ भी इंक्रीज हो रही है, ब्रेथ भी इंक्रीज हो रही है और हाइट भी इंक्रीज हो रही है, जैसे कि यहाँ पर एक क्यूब है, अब देखिए इसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट है। हीट के बाद अब आपको नजर आ रहा होगा कि इसका लेंथ भी बढ़ गया, इसकी ब्रेथ भी बढ़ गई और इसकी हाइट भी इंक्रीज हो गई। तो ये तीनों डायमेंशन में एक साथ बढ़ रहा है। ये तमाम काम क्यों हो रहे हैं? हीटिंग की वजह से, ठीक है, ड्यू टू हीटिंग, ये याद रखिएगा। ये कौन सा एक्सपेंशन है? ड्यू टू हीटिंग। ये भी क्यों हो रहा है? ड्यू टू हीटिंग, क्योंकि हीट करने से उनके दरमियान वाइब्रेशनल मोशन क्या हो रहा है? इंक्रीज हो रहा है। और उनके दरमियान जो एवरेज, याद रखिएगा क्या चीज़, एवरेज मॉलिक्यूलर डिस्टेंस, वो क्या हो गया है? एवरेज मॉलिक्यूलर डिस्टेंस इंक्रीज हो गया। देखिए पहले इनका डिस्टेंस कहाँ पर था, इसका डिस्टेंस मान लेते हैं ये वाला था, अगर मैं इसको स्ट्रेट बनाऊँ मैक्सिमम एनर्जी पे, मगर जैसे एनर्जी कम कर रहे हैं तो ये इसका मिनिमम डिस्टेंस है, ये इसका क्या है, मैक्सिमम डिस्टेंस है। दोनों का एवरेज निकालूं तो मुझे यहाँ डिस्टेंस मिलेगा। पहले मॉलिक्यूल्स के दरमियान इतना डिस्टेंस था, मगर एनर्जी कम करने से अब मॉलिक्यूल के दरमियान एवरेज डिस्टेंस क्या हो गया, आपको नजर आ रहा है इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। अब दो तरह के एक्सपेंशन है, एक क्या है हमारे पास वन डायमेंशनल, एक है हमारे पास टू डायमेंशनल। वन डायमेंशनल में क्या होगा, या तो लेंथ इंक्रीज होगी, या तो ब्रेथ, या तो हाइट। और अगर तीनों एक साथ हो रहा है तो फिर वो क्या हो जाएगा, थ्री डायमेंशनल एक्सपेंशन हो जाएगा। वन डायमेंशनल एक्सपेंशन को हम क्या कहते हैं, हम उसे कहते हैं लीनियर एक्सपेंशन। और थ्री डायमेंशनल एक्सपेंशन को हम क्या कहते हैं, तो हमें कहते हैं उसे वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन, ठीक है। तो हमारे पास दो तरह के ThermalExpansion है सॉलिड के अंदर। पहला क्या है हमारे पास, लीनियर एक्सपेंशन जो कि वन डायमेंशनल एक्सपेंशन है। दूसरा क्या है, वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन जो कि थ्री डायमेंशनल एक्सपेंशन है। तो उम्मीद है आपको ThermalExpansion समझ आया होगा। तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। शुक्रिया।